Hello everyone, welcome back to the channel. आज मैं आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आई हूँ। सो, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे मॉडर्न स्टाइल abstractpainting और किस तरह से मैंने ये बुद्ध जी को जो है DIY किया है। एंड अगर आपको ये क्रैकल इफेक्ट वाला प्लांटर मैंने किस तरह से बनाया है वो जानना है तो वो भी आप मेरे चैनल में देख सकते हो, उसका भी वीडियो जो है मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया है। सो, तीनों को मैं आपस में इस तरह से रख के डेकोरेट की हूँ, आप देख सकते हैं। सो, चलिए हम लोग पहले बनाते हैं हमारा canvaspainting. सो यहाँ पे सबसे पहले आप अगर फ्रेमिंग करना चाहते हो तो पहले फ्रेम ले लेंगे एंड फ्रेम के अकॉर्डिंग हमारे जो canvas क्लॉथ है उसको कट कर लेंगे। Then हम लोग इसको पोर्ट्रेट वे में बनाने वाले हैं। सो यहाँ पे मैं दो कलर का यूज़ करने वाली हूँ स्टार्टिंग में, जो कि है वाइट कलर और एक है ब्लैक कलर। सो ऊपर की तरफ मुझे लाइटर शेड चाहिए एंड नीचे की तरफ मुझे एक डार्कर शेड चाहिए। तो हम लोग सबसे पहले शीट्स को हाफ में डिवाइड कर लेंगे एंड then एक फ्लैट ब्रश लेंगे एंड इस तरह से हम लोग नीचे की तरफ से पेंटिंग यानी कि जो कलरिंग है वो स्टार्ट करेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं ब्लैक के साथ थोड़ा सा वाइट मिक्स कर रही हूँ, not exact पूरा ब्लैक ले रही हूँ, थोड़ा सा ग्रेइश लुक ले रही हूँ, बट उतना भी लाइट नहीं है वो। सो मैं यहाँ पे flat brush number ten use कर रही हूँ एंड इस तरह से रैंडमली जो है कलरिंग कर रही हूँ। एंड एज हम लोग ये canvas के ऊपर पेंटिंग कर रहे हैं तो we are not going to add any water, हम लोग कोई भी पानी इस पर ऐड नहीं करने वाले हैं कलर पे। एंड सेम इसी प्रोसेस को आप देख सकते हैं, कहीं पे लाइट एंड कहीं पे थोड़ा सा डार्क का कॉम्बिनेशन ले रही हूँ। मैं कहीं पे खाली ब्लैक का यूज़ कर रही हूँ एंड कहीं पे थोड़ा सा वाइट मिक्स कर रही हूँ। सो मैं बेसिकली मुझे जो है थोड़ा लाइट एंड डार्क का कॉम्बिनेशन चाहिए एंड ये मैं एक मॉडर्न स्टाइल abstractpainting बना रही हूँ जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। एंड ये जब आप बनाते हैं तो इसके बाद जब ये बन के आता है तो ये काफ़ी सुंदर दिखता है एंड आप इजीली एक एक्सपेंसिव वाला जो वॉल डेकोर है यानी कि जो भी canvaspainting आप बोल सकते हैं वो आपके पास रेडी हो जाता है। सो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फर्स्ट पार्ट जो है वो मैंने कंप्लीट कर लिया है। Then मैं सेकंड के लिए उससे एक लाइटर शेड ले रही हूँ। सो मैं यहाँ पे थोड़ा सा फिर से वाइट मिक्स करूँगी। बेसिकली आपको एक लाइट एंड डार्क का शेड्स क्रिएट करना है। जहाँ पे ज़्यादा लाइट करना होगा वहाँ पे आप ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाइट यूज़ करेंगे एंड जहाँ पे थोड़ा सा डार्कर यूज़ होगा वहाँ पे आपको थोड़ा सा वाइट का यूज़ कम करना है। सो इसी वजह से आप डायरेक्टली भी canvas पे डाल के कर सकते हो। मेरे को थोड़ा सा येलो लुक चाहिए था तो यहाँ पे आप कई सारे डिफरेंट कलर्स के साथ ये पेंटिंग को बना सकते हो। सो मैंने यहाँ पे लेमन येलो का थोड़ा सा शेड लिया है, आप देख सकते हैं। कहीं कहीं मुझे थोड़ा सा येलो का शेड, कहीं पे थोड़ा सा ब्लू का शेड मुझे चाहिए तो ब्लू के लिए मैंने लास्ट में ब्लैक के ऊपर ब्लू का यूज़ किया है, वो भी आप आगे देख सकते हो। सो इस तरह से आपको जो है इसको कंप्लीट करनी है।
अब कैमरा पे जो है ये थोड़ा सा लाइट लग रहा था तो मैंने इस पर और थोड़ा सा ब्लैक कलर का यूज़ किया है। देन आप देख सकते हो किस तरह से मैं ब्लू का भी यूज़ कर रही हूँ इस पेंटिंग पे। आप चाहे तो कोई भी और कलर्स वगैरह भी ले सकते हो। जो बस आपको जितने भी कलर्स लेनी है उसको अच्छी तरह से ब्लेंड करनी है आपस में। बीच बीच में आपको अपना जो ब्रश है उसको क्लीन करना है, क्योंकि अगर लाइटर शेड के ऊपर डार्कर शेड आ जाएगा तो फिर आपको दिक्कत होगी। सो जब भी आप लाइटर शेड्स के साथ काम कर रहे हैं, आप बार बार ब्रश को धुल के यानी कि वॉश करके आप आ, कोई भी कॉटन क्लॉथ के साथ उसको अच्छे से एक्सेस जो वाटर रहता है ब्रश पे उसको आप निकाल सकते हैं। देन आप देख सकते हैं मैं पैलेट नाइफ की हेल्प से थोड़ा सा इसके ऊपर स्ट्रक्चर इफ़ेक्ट क्रिएट कर रही हूँ। सो यहाँ पे मैं पैलेट नंबर जो है नाइफ वो फाइव नंबर ली हूँ। सो इस तरह से मैं वाइट कलर के साथ एक रफ स्ट्रक्चर ऐड कर रही हूँ। ये तभी करना है जब आपका फर्स्ट लेयर जो हम लोग ने कलरिंग किया है वो सूखने के बाद ही करनी है। देन ये वाला जब सूख जाएगा, ये वाइट वाला कोटिंग किया है, then we are just going to start with golden colour. आजकल मार्केट पे ये वाला जो कलर है कॉम्बिनेशन से ये काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है। सो इसीलिए मैंने ये आपके लिए क्रिएट किया है सो that आप इजीली अपने घर पे भी बिना ख़रीदे बना सकते हैं। सो यहाँ पे हम गोल्डन कलर का यूज़ करेंगे एंड ये देख सकते हैं मैं किस तरह से बस डैप कर रही हूँ। सो सेंटर पोर्शन जो हमारा शीट का है वहाँ पे हम लोग को गोल्डन कलर की इस तरह से नॉर्मल इफ़ेक्ट डालनी है। सो बस आपको जैसे हार्ट बीट बनाते हैं ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाला, रफली आपको ऊपर नीचे की तरफ आपको बस डैप करनी है। और अगर कोई आपको लाइंस वगैरह चाहिए तो आप पैलेट लाइन को थोड़ा सा तिरछा करके इस तरह से लाइंस वगैरह भी क्रिएट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैं जो है पर्ल मेटालिक गोल्ड कलर का यूज़ कर रही हूँ। एंड जब ये सूख जाता है, अच्छे से ड्राई हो जाता है, गोल्डन कलर का बहुत ही अच्छा शाइन आता है जो कि आपके पेंटिंग में जो है जान ले आती है। तो बस आपको इसी स्टेप्स को फॉलो करनी है। एंड आफ्टर दिस ये जब आपको लग जाए कि आपका पेंटिंग कंप्लीट हो गया, आपको जितना इफ़ेक्ट चाहिए था वो हो चुका है, देन इसको आप सूखने के लिए छोड़ देंगे।
सो यहाँ पे देखिए ये जो पेंटिंग है ये काफ़ी अच्छे तरह से बन चुका है। ये कुछ सूखने के बाद ऐसा लग रहा है। देन मैं यहाँ पे इट्सी बिट्सी का जो डेकोर वार्निश है वो मैं यूज़ कर रही हूँ, लिटिल बर्डी का। सो, जब आपका पेंट जो है वो पूरा सूख जाएगा उसके बाद ही आप वार्निश यूज़ करेंगे। कोई भी फ्लैट ब्रश या फिर आ, कोई भी स्पॉन्ज वगैरह आप लेके इस तरह से वार्निश आप कर सकते हैं। देन इसको हम लोग सूखने के लिए छोड़ देंगे। ये जब सूख जाएगा आपका वार्निशिंग जब हो जाएगा एंड ये अच्छे से सूख जाएगा देन हम उसको फ्रेमिंग करेंगे। एज मैं आपको स्टार्टिंग में ही फ्रेम दिखा चुकी हूँ, आप देख सकते हैं कितना अच्छा एक ग्लॉसी लुक हमें मिल रहा है आफ्टर हम लोग जब वार्निश यूज किए हैं। देन मैं इसको फ्रेमिंग करूँगी। मैंने स्टार्टिंग पे आपको ये फ्रेम दिखाया था, तो इसी के ऊपर मैं ये बस अच्छे से फ्रेमिंग कर लूँगी। सो, यहाँ पर हमारा फर्स्ट जो पेंटिंग है canvas painting, abstract style of canvas painting, ये कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे देखिए जो फ्रेमिंग करने के बाद कितना अच्छा लुक आ रहा है। ये आप अपने homedecor कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। सो चलिए हम अभी हमारा नेक्स्ट DIY करते हैं। सो यहाँ पे मेरे पास ये बुद्ध जी का जो स्टैचू है ये काफ़ी पहले से मेरे पास था। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से ये वाइट वाइट सा लग रहा है। इसको जितना भी साफ़ करने के बाद ना ये ऐसा ही दिखता था, तो मुझे इसका जो है लुक जो है उसको चेंज करना था। तो मैं यहाँ पे एक राउंड ब्रश ली हूँ नंबर टेन एंड नॉर्मल मैं जो Acrylic कलर है ब्लैक Acrylic कलर, इससे मैं ये पूरा जो स्टैचू है इसको पूरा अच्छे से पेंट कर लूँगी। इसको मैं क्लीन करने के बाद भी आप देख सकते हो किस तरह से वाइट वाइट लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि बहुत सारा धूल इस पर जम के है। तो इसको जितना भी साफ़ करने से, वॉश करने के बाद भी इसका जो कलर है वो चेंज नहीं हो रहा था एंड ये इस तरह से पूरा धूल धूल सा दिखता था। तो मुझे लगता था कि ये मैं कभी एक कुछ एक DIY करूँगी एंड इसका लुक जो है वो चेंज करूँगी। सो मैं इस तरह से यहाँ पे ब्लैक Acrylic कलर का यूज़ कर रही हूँ। आपको रैंडमली बस कलरिंग करनी है। अगर आपके पास भी इस तरह से कुछ भी चीज़ें हैं जो कि बहुत ही डल लुक देता है तो आप इस तरह से DIY करके उसको एक एंटीक लुक दे सकते हैं, एक नया मास्टरपीस आप बना सकते हैं। सो इस तरह से Acrylic कलर जो है मैं पूरे सारे सरफेसेस पे ऐड कर रही हूँ एंड वंस हमारा ब्लैक Acrylic कलर डन हो जाएगा तो इसको हम लोग सूखने के लिए छोड़ देंगे।
सो, यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारा जो कलरिंग पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। सो, मैं इसको अब सूखने के लिए छोड़ दूँगी। आफ्टर ये ड्राई होने के बाद देखिए कैसे लग रहा है। सो, यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग अपने फिंगर टिप्स के हेल्प से जो पर्ल मेटालिक गोल्ड कलर है इस तरह से हम लोग रैंडमली लगाएंगे बस। सो, ये एक आपको एंटिक लुक जो है वो क्रिएट करके देगा। अगर आप इस पर लास्ट में वार्निश वगैरह यूज़ करना चाहते हैं तो भी आप इस पर वार्निश वगैरह ऐड कर सकते हो। सो, मैं सेम जो स्टेप है उसको फॉलो करके इस तरह से पूरा कंप्लीट करूँगी। सो, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सो, इस तरह से ही हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे। आप इसको बहुत इजीली एक एंटिक लुक क्रिएट कर सकते हैं इसका एंड आप अपने homedecor में यूज़ कर सकते हैं। सो, इस तरह से easy easy tips and techniques and paintings, teaching relatives and जैसे कि homedecor रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much. यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा गोल्डन कलर का जो मैं इफ़ेक्ट दे रही थी वो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को आ रहा है एंड अब इसको वंस कंप्लीट हो जाएगा तो सूखने के लिए छोड़ देंगे एंड ये सूखने के बाद कुछ इस तरह से लग रहा है। Thank you.